दुनिया में बड़े सारे लोग मिलते हैं बड़े सारे लोग दिखते हैं जो राम को मानते हैं मगर बहुत कम लोग मिलते हैं जो राम की मानते हैं तो चलिए आज इस को और की के फर्क को समझते हैं इस को और की के बीच एक बारीक सी रेखा है जैसे आत्म विश्वास और एहंकार के बीच में हैं मैं ये कर सकता हूँ ये आत्म विश्वास है और सिर्फ मैं ही ये कर सकता हूँ ये एहंकार है ठीक उसी तरह राम को मानने में और राम की मानने में मामूली से अंतर है मगर उस मामूली से अंतर की वज़ा से बड़ी बड़ी परिणाम सामने आते हैं जैसे जो राम की मानने वाले हैं उनका अपने भाई के साथ कभी कोई विवाद हो ही नहीं सकता किसी तरह का कोई विवाद, मन भेद, तो बहुत दूर की बात है, मत भेद भी नहीं हो सकता क्योंकि आप देखें, जिस पोजीशन के लिए, जिस कुरसी के लिए, जिस पैसी के लिए, भाई भाई से अलग होते हैं और कितनी बार तो भाई अपने भाई की जान तक ले लेते हैं, अयोध्या में वही कुरसी दो भाईयों के बीच फुटबॉल की तरह उचलती रही पहला दूसरे को पास करता रहा, दूसरा पहले को पास करता रहा और ये सिलसिला एक दिन, दो दिन, महिने दिनों तक नहीं चला इसमें 14 वर्षों तक का धैर्य था, विश्वास था भरत जी, जब राम जी को मनाने वन गए, राम जी नहीं लोटे तो भरत जी ने राम जी की खडाओं को लेकर अपने माथे लगाया और अपने बड़े भाई राम से कहा कि भाईया आपके वन से वापस आने तक इस खडाओं को मैं अयोध्या की राजगदी पर रखूँगा और ये समझूँगा कि मेरे भाईया राजा के रूप में इस कुरसी पर विराजमान है मौका था भरत के पास कि वो राजा बन सकते थे मगर भाईयों के बीच इस प्यार को समझें इस विश्वास को समझें और राम की कहानी हमें ये सीख देती है कि चाहे कुछ भी हो जाए मगर प्यार, विश्वास और जीवन के नैतिक मुल्यों से कभी समझवता नहीं करना चाहिए उसी तरह जो राम को मानने वाले है हो सकता है वो जातिवाद की बात करें लेकिन जो राम की मानने वाले है वो कभी जातिवाद की बात इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि वो जिनकी पूजा करते हैं उस राम को जब एक भेलिनी ने अपने पुत्र के समान समझा और उन्हें बेटा कहकर संबोधित किया तो मानवता के आदर्श भगवान राम ने उस भेलिनी के जूठे बेर को खाने में भी संकोच नहीं किया था और किसी कवी ने क्या खोब लिखा है कि निर्मल मन हो तो रघुनायक शबरी के घर आते शामसूर की बाह पकड़ते साग विदुर घर खाते तो इस राम को मानने और राम की मानने में बहुत जादा अंतर नहीं है मगर यकीन माने राम को मानना जरूरी हो नहो मगर राम की मानना इसलिए जरूरी है क्योंकि राम के जीवन के हर कदम से आप कुछ ना कुछ सीख सकती है राम की मानने वाला जीवन में कभी अपने नैतिक मूल्यों से समझोता नहीं कर सकता राम की मानने वाला जीवन में कभी हार नहीं मान सकता राम की मानने वाला जीवन में कभी किसी को नुकसान नहीं पहुचा सकता राम की मानने वाला जीवन में कभी निराशावादी नहीं हो सकता क्योंकि राम के जीवन में चाहे जितनी भी कठिने आयां आई पहार के समान विशाल चुनोतियां आई मगर राम निराश नहीं हुए राम ने हर समस्या का समाधान ढूंडा नामुम्किन को मुम्किन किया और इसलिए मैं अपने गुरुदेव की बातों से सहमत हूँ जो ये कहते हैं कि राम को मानो या न मानो राम की जरूर मानो जैसिया राम